नमस्कार दोस्तों, मैं रुद्र प्रताप सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं आपके चैनल MasterKey पे। I hope कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे। अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जाके सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें। आज के वीडियो में अपन स्टार्ट कर रहे हैं coordinate geometry. बहुत ही बेसब्री से सभी स्टूडेंट को इंतजार था कि सर coordinate geometry कब से स्टार्ट होगा, सर coordinate समझ में आएगा नहीं आएगा, सर coordinate कैसे समझेंगे, क्या क्या पॉइंट्स आएंगे। तो मैं यही बोलूंगा आपसे कि आप मेरे को फॉलो करते रहिए coordinate geometry में। I promise you कि एक एक पॉइंट को मैं क्लियर करते हुए चलूंगा, ठीक है। और आज मैंने अपने फेसबुक आईडी पे एक पोस्ट किया था वीडियोस coordinate geometry के रिगार्डिंग ही कि आज से स्टार्ट हो रहा है और काफी अच्छा रिस्पॉन्स मिला। बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसा ही अपना प्यार, ऐसा ही अपना सपोर्ट हमारे ऊपर बनाए रखें, MasterKey पे बनाए रखें। Thank you so much. तो आइए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के coordinate geometry. सबसे पहले बात आती है coordinate geometry होता क्या है, what is coordinate geometry. तो coordinate geometry को बेटा हिंदी में बोलते हैं निर्देशांक, निर्देशांक ज्यामिति, ज्यामिति। अब ये निर्देशांक ज्यामिति का क्या मतलब हुआ? निर्देशांक करने का, किसी चीज को लोकेट कर दिया मैंने, किसी चीज को क्या किया बेटा, एक लोकेशन दे दी, लोकेट कर दिया, उसी को बोलते हैं निर्देशांक। और ज्यामिति, अगर मैं उसका geometry निकाल लूं तो उसको क्या बोलेंगे, निर्देशांक जो ज्यामिति। एज फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं यहां पे आपके व्हाइट बोर्ड पे एक पॉइंट यहां लोकेट कर रहा हूं और एक पॉइंट यहां लोकेट कर रहा हूं, और इसकी अगर मैं ज्यामिति बनाऊं यानी इसकी geometry बनाऊं तो दो पॉइंट के मदद से क्या बन सकता है, एक स्ट्रेट लाइन बन सकता है। और अगर इस स्ट्रेट लाइन का अगर मैं डिस्टेंस निकाल लूं तो क्या हो जाएगा, सी और जी, यानी coordinate geometry हो गया वो। सीधी सी बात है, सिंपल सी लैंग्वेज है, इतनी समझने वाली चीज ही नहीं है। तो किसी भी अगर पॉइंट को अगर लोकेट करके अगर मैं उसका geometry निकाल लेता हूं तो उसको क्या बोलते हैं बेटा, coordinate geometry. As for example अगर मैं बताऊं, अगर डेली लाइफ में आपको एग्जांपल, तो आप अगर एक पॉइंट से कहीं दूसरे पॉइंट जा रहे हो, अभी तो लॉकडाउन चल रहा है, स्कूल वगैरह बंद है, सारी स्कूलें कोचिंग ऑनलाइन आ चुकी हैं, तो अभी आप मार्केट जरूर जाते होंगे। बोलो हाँ यार, झूठ मत बोलना यार, मार्केट जाते होंगे। कहीं ये तो नहीं सोच रहे हो कि सर आज आप बड़े कूल बन के पढ़ा रहे हो टोपी वगैरह लगा के, बेटा ऐसा कुछ नहीं है। इसका रीजन मैं लास्ट में बताऊंगा और बहुत इंटरेस्टिंग रीजन है, मजा आ जाएगा, लास्ट तक देखते, देखते रहिए वीडियो को, ठीक है जी। तो मैं क्या बोल रहा हूं कि अगर यहां से आप मार्केट जाते हो तो क्या डायरेक्ट पहुंच जाते हो क्या एरोप्लेन से? ना ना, नहीं ना। तो क्या करते हो, अगर नए नए हो तो आप क्या करते हो कि पहले दादाजी से या फिर घर वालों से पूछते हो कि दादाजी ये फर्स्ट लोकेशन तो मेरा घर हो गया, सेकंड लोकेशन अगर मेरे को मार्केट जाना है तो मार्केट लोकेट तो करते हो ना, ऐसे ही थोड़ी चल लेते हो किधर भी।
आपको लोकेशन करना पड़ेगा, लोकेट करना पड़ेगा कि मार्केट यहाँ है। तो मान लेता हूं कि आपका मार्केट ये रहा, तो यहां से लोकेट करने के लिए आप यहां से ऐसे जाओगे तो एक डिस्टेंस ट्रेवल करोगे। अगर मैं उस डिस्टेंस को निकाल लिया, initial point to final point का डिस्टेंस अगर निकाल लूंगा तो क्या बन जाएगा, दो पॉइंट मेरे को गिवन था और दोनों पॉइंट का अगर मैं पॉइंट का डिस्टेंस निकाल लिया तो क्या बन गया, coordinate geometry. Geometry बना लिया मैंने स्ट्रेट लाइन और उसका डिस्टेंस निकाल ली, उसकी माप निकाल ली, तो हो गया coordinate geometry. As for example, अगर अपन डेफिनेशन से देखिए कि अगर होता क्या है, तो डेफिनेशन अगर देखें तो एक coordinate geometry is defined as study of geometry using the coordinate point, using the coordinate point. अब coordinate एक पॉइंट मिलेंगे, लोकेट करने को एक पॉइंट मिल जाएंगे, उस पर क्या बोलेंगे, उसके बोलते हैं coordinate पॉइंट। जो पॉइंट आपको x1, y1 और x2, y2 के फॉर्म में जनरल फॉर्म में गिवन होता है। आगे देखिए, using coordinate geometry, using coordinate geometry it is possible to find the distance between a two point. आगमन coordinate geometry के मदद से क्या कर सकते हैं बेटा, distance between the two point, distance between a two point का अपन टू पॉइंट के डिस्टेंस को निकाल सकते हैं। कोई भी दो पॉइंट गिवन हो उसके डिस्टेंस को अगर अपन निकाल सकते हैं, कब, जब अपने को दो पॉइंट्स आपको गिवन हो तो। और क्या कर सकते हैं, dividing the line, dividing line m is to n ratio, किसी भी लाइन को m is to n ratio में डिवाइड कर सकते हैं। अब ये कैसे करेंगे अभी आगे पता चलेगा, ठीक है जी। और क्या कर सकते हैं, finding the mid point of a line, line का क्या कर सकते हैं, मिड पॉइंट फाइंड कर सकते हैं। और एक और लास्ट है, calculate the area of a triangle in a cartesian plane. अब भैया ये cartesian plane क्या होता है, हम तो पहली बार सुन रहे हैं, आप बड़ी नई नई चीजें बता रहे हो। cartesian plane बेटा वन साइडेड प्लेन होता है। प्लेन अपन जो भी चीज कर रहे हैं किसी ना किसी प्लेन में ही कर रहे हैं, अपन एग्जिस्ट कर रहे हैं किसी प्लेन में कर रहे हैं, अपन घर बना रहे हैं किसी प्लेन में। एरोप्लेन मत समझ लेना, ना ना ना, प्लेन इलेवेंथ में आओगे जब मैं बताऊंगा आपको कि what is plane, बहुत इंपॉर्टेंट है। और आ, आ, इस पे एक चैप्टर भी है आपका इलेवेंथ में। तो अपन इससे समझो कि ये जो आपको स्क्रीन दिखेगा ना, अगर अगर मैं कुछ ना लिखूं, ये आपका हो गया एक प्लेन, ये प्लेन है। अब इस पे मैं जो भी छेड़खानी कर रहा हूं एक प्लेन में कर रहा हूं, तो डायमेंशंस के हिसाब से प्लेन एग्जिस्ट करता है। Two dimensional, three dimensional body object जो होते हैं उस पर डिपेंड करता है कि कौन से प्लेन में एग्जिस्ट करेगी। तो अभी आप प्लेन के बारे में छोड़ दीजिए, ठीक है जी। तो अपन cartesian plane में जो भी अभी आप geometry में काम करोगे सारे किस प्लेन में करोगे, cartesian plane में, ठीक है जी। तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो अब प्लेन क्या मैंने बताया, cartesian plane. तो cartesian plane में जो आपको अगर ट्रायंगल अगर गिवन होगा तो उसका आप एरिया भी निकाल सकते हो इससे, ठीक है जी। तो ये ये काम कर सकते हैं अपन coordinate geometry के हेल्प से। अब देखिए ये cartesian plane में मैंने क्या किया, एक्स एक्सिस बनाई और वाई एक्सिस बनाई। अब मैंने क्या किया, इस cartesian plane को कितने भाग में बेटा डिवाइड कर दिया, चार भाग में। कौन कौन से वो चार भाग हैं देखिए, फर्स्ट।
This one is second and this one is third and this one is fourth. अब भैया आपने डिवाइड कर दिया, ये क्या है? ये डिवाइड जो किया है आपने क्या है? इसको बोलते हैं बेटा क्वाड्रेंट। इसको क्या बोलते हैं बेटा? क्वाड्रेंट, क्वाड्रेंट। अब ये क्वाड्रेंट क्या होता है? क्वाड्रेंट क्या होता है, इसके मतलब क्या क्वाड्रेंट है? तो इसको बोलते हैं बेटा फर्स्ट क्वाड्रेंट, इसको बोलते हैं सेकंड क्वाड्रेंट, इसको बोलते हैं थर्ड क्वाड्रेंट, इसको बोलते हैं फोर्थ क्वाड्रेंट। अब ये क्वाड्रेंट है क्या? जो आप पॉइंट लोकेट करते हो एक्स एक्सिस पे, इस साइड क्या होता है एक्स का पॉजिटिव, इस साइड एक्स का क्या होता है बेटा नेगेटिव, इस साइड वाई का क्या होता है पॉजिटिव, इस साइड क्या होता है वाई का नेगेटिव। तो जो पॉइंट आप एक्स एक्सिस के फर्स्ट क्वाड्रेंट में यानी इस वाले भाग में लोकेट करोगे वो सारे क्या होंगे, एक्स और वाई के दोनों पॉइंट पॉजिटिव। तो क्वाड्रेंट क्या करता है, साइन बताते हैं पॉइंट्स के जो आप X axis and Y axis पे लोकेट करते हो। अगर आप सेकंड क्वाड्रेंट में चले गए, सेकंड क्वाड, इसको क्वाड भी लिखते हैं, अगर आप सेकंड क्वाड में चल गए तो वाई एक्सिस पे जो आपको पॉइंट मिलेंगे वो मिलेंगे नेगेटिव और एक्स एक्सिस के point positive, sorry Y axis के पॉइंट पॉजिटिव होंगे और एक्स एक्सिस के पॉइंट नेगेटिव होंगे। ऐसे ही जब थर्ड क्वाड में आएँगे आप बेटा, जब थर्ड क्वाड में आप आएँगे, एक्सक्यूज मी, जब थर्ड क्वाड में आएँगे तो एक्स के पॉइंट कैसे मिलेंगे नेगेटिव और वाई के पॉइंट भी कैसे मिलेंगे नेगेटिव, दोनों नेगेटिव। ऐसे ही जब आप फोर्थ क्वाड में आएँगे तो एक्स के पॉइंट कैसे मिलेंगे पॉजिटिव और वाई के पॉइंट कैसे मिलेंगे नेगेटिव। तो ये आपके हेल्प करता है पॉइंट्स को आइडेंटिफाई करने में कि कौन से क्वाड का ये पॉइंट है। अगर आपको अभी पता चलेगा, थोड़ी देर बाद पता चलेगा कैसे पॉइंट आइडेंटिफाई भी करते हैं। तो आइए, तो यहां से ये समझ में आया कि coordinate geometry आपको किस किस चीज में हेल्प करेगा, कहां कहां हेल्प करेगा और कैसे हेल्प करेगा। ठीक है जी, अब अपन बात करते हैं जरा, आइए एक वर्ड आता है coordinate geometry में, एब्सिसा। एब्सिसा, अब ये एब्सिसा क्या होता है? एब्सिसा को बेटा बोलते हैं एक्स एक्सिस, एक्स एक्सिस को ही बोलते हैं एब्सिसा और वाई एक्सिस को बोलते हैं ordinate. ordinate को क्या बोलते हैं? वाई एक्सिस। क्या बोलते हैं बेटा इसको? वाई एक्सिस। तो आपको समझ में आया कि एब्सिसा कहीं लिखा होगा तो घबराना नहीं है। एब्सिसा मतलब एक्स एक्सिस एंड ordinate मतलब वाई एक्सिस। अब बात आती है, अब बात आती है जरा कि सर ये समझाइए मेरे को कि ये जो पॉइंट आप लेते हो, ये जो आप पॉइंट लेते हो x1, y1 and x2, y2, ये क्या होता है, जरा ये समझाइए मेरे को। अभी बताते हैं, ये कौन बड़का भारी बात है भैया, जरा देखिए यहाँ।
ये आपका क्या हो गया, कलर चेंज कर देता हूं, ये आपका क्या हो गया वाई एक्सिस और ये एक्स एक्सिस और ये होता है वाई डैश और ये होता है आपका एक्स डैश, ठीक है। अब मैं बोल रहा हूं कि अग, आपको coordinate geometry में टू पॉइंट्स गिवन है, एक पॉइंट ए और एक पॉइंट बी, एक पॉइंट ये गिवन है और एक पॉइंट ये गिवन है आपका बी। और मैं बोल रहा हूं कि ये जो पॉइंट है वो x one comma y one है और ये ये बी पॉइंट है, ये x two comma y two है। जनरल फॉर्म बता रहा हूं मैं, मेरे को नहीं पता, अब एक्स वन की जगह टू भी हो सकता है, थ्री भी, एक्स वाई वन की जगह फोर माइनस वन, जो भी हो, मेरे को नहीं पता, मैंने ले लिया है, ठीक है जी। अब मैं क्या बोल रहा हूं कि ये x one comma y one है क्या, x two comma y two है क्या, जरा सर समझाइए मुझे, मेरे समझ से बाहर है, ठीक है जी, समझिए आइए। मैं बोल रहा हूं कि आप, अगर आपने यहां एक पॉइंट ली है, ठीक है ली है, तो ए पॉइंट जब ली है तो इसका कोई लेंथ, इसका कोई डायमेंशन है क्या? एक पॉइंट, एक बिंदी का डायमेंशन होता है क्या? जीरो के बराबर होता है। लेकिन, लेकिन जरा ध्यान से सुनिए, इस ये पॉइंट जो आपने ली है इसका डिस्टेंस एक्स एक्सिस से कुछ है क्या? हाँ सर कुछ तो होगा, कुछ दूरी पे तो दिख रहा है, ये एक्स एक्सिस के कुछ तो दूरी पे दिख रहा है, हाँ सर दिख रहा है। ऐसा ही वाई एक्सिस के भी कुछ दूरी पे दिख रहा है, हाँ सर दिख रहा है। तो वही मैं बोल रहा हूं कि जो x one comma y one जो बेटा होता है ना, एक्स वन जो होता है वो एक्स एक्सिस के से डिस्टेंस होता है उस पॉइंट का एक्स वन, और वाई एक्सिस से उसका डिस्टेंस गिवन होता है वाई वन। अब ये एक्स क्वेश्चन में आपको ये एक्स वन की जगह कुछ और होगा, कांस्टेंट कांस्टेंट नंबर मिलेगा, वाई वन की जगह भी कांस्टेंट नंबर मिलेगा। ऐसे ही अगर मैं बी बी वाली पॉइंट की बात करूं तो इसकी भी तो डिस्टेंस कुछ एक्स एक्सिस से होगी ना, इसको मैंने मान लिया एक्स टू, और इसको और वाई एक्सिस से भी कुछ डिस्टेंस होगी तो उसको मैंने मान लिया वाई टू। तो this is a definition of x one and y one and x two and y two. तो एक्स वन और वाई वन और एक्स टू और वाई टू आपको I hope समझ में आ जाएगा। अब मैं जरा बात करता हूं कि ये ordinate, coordinate, क्वाड्रेंट पे कैसे क्वेश्चन पूछेंगे, जरा आइए। अगर मैं बोल रहा हूं कि दो पॉइंट आपको गिवन है, ए वो गिवन है माइनस टू कॉमा थ्री और एक बी पॉइंट गिवन है सिक्स कॉमा फोर, और पूछ रहा है कि बताइए ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्टिव टाइप में ये क्वेश्चन आते हैं कि बताइए कौन से क्वाड्रेंट का पॉइंट है। तो ए क्या है बेटा, देखिए ए माइनस टू कॉमा थ्री, हमेशा अपन जो पॉइंट लिखते हैं x one comma y one लिखते हैं। जो पॉइंट आप लिखोगे coordinate geometry में हमेशा x one comma y one लिखते हैं। अब ये क्यों? क्योंकि प्लेन जो आपको गिवन होता है वो x, x y plane given होता है, कभी वाई एक्स प्लेन नहीं देखोगे। एक्स एक्सिस एंड वाई, पहले कभी भी एक्स एक्सिस, पहले लेंथ की आप बात करोगे तब तो ब्रेथ आएगा ना।
समझ रहे हो आप? तो पहले कभी भी x का लिखा जाता है पॉइंट्स, फिर y का पॉइंट लिखते हैं। तो ये जो जो भी पॉइंट आप लिखते हो हमेशा x1, y1 लिखते हो। तो ये फर्स्ट टर्म पे x होता है, सेकंड टर्म पे y होता है, फर्स्ट टर्म पे x and सेकंड टर्म पे y। तो देखिए जरा, ये आपको जो पॉइंट गिवन है minus two comma three given है, ठीक है। बी जो आपको पॉइंट गिवन है सिक्स कॉमा फोर गिवन है, ठीक है सर। अब मैं पूछ रहा हूं कि बताइए कौन से क्वाड्रेंट का पॉइंट है। मैं क्या पूछ रहा हूं कि ए पॉइंट है वो कौन से क्वाड्रेंट का है, बी पॉइंट है वो कौन से क्वाड्रेंट का है। तो अब आइए देखिए जरा, माइनस पहले है यानी एक्स जो माइनस में गिवन है और वाई पॉजिटिव है प्लस थ्री, तो ए पॉइंट जो है माइनस टू कॉमा थ्री जो गिवन है ये कौन से क्वाड्रेंट का होगा, एक्स नेगेटिव वाई पॉजिटिव, कौन से क्वाड्रेंट में होता है जरा बताइए मुझे बेटा। सेकंड क्वाड्रेंट में होता है ना, एक्स जो होता है नेगेटिव होता है, वाई जो होता है पॉजिटिव होता है। सिंपल सी बात है, एक्स के इधर आप पॉजिटिव मानते हो ना, इधर नेगेटिव मानते हो, वाई के ऊपर पॉजिटिव मानते हो, नीचे नेगेटिव मानते हो, वैसे ही तो निकाला है, उसमें महाभारत क्या है, ठीक है। तो ये जो ए पॉइंट आपका गिवन है ये कौन से क्वाड्रेंट का होगा बेटा, सेकंड क्वाड का। तो ये ये सब आइडेंटिफाई करने में आपको क्वाड्रेंट हेल्प करता है, ठीक है जी। और ऐसे ही बी की बात करें तो दोनों पॉजिटिव है, तो दो हर दोनों पॉजिटिव किसमें होते हैं, फर्स्ट क्वाड में। तो बी पॉइंट जो है आपका कौन से क्वाड का है, फर्स्ट क्वाड्रेंट का। तो I hope कि आपको आइडेंटिफाई करना आ गया होगा, आप आइडेंटिफाई ऐसे कर लेंगे। इधर अपन ऑल पॉजिटिव क्यों किया, क्योंकि एक्स के इधर हर हर चीज पॉजिटिव होता है, वाई के ऊपर साइड में हर चीज पॉजिटिव होता है, तो ये वाला ये वाला जो आ, आ गया आपका फर्स्ट क्वाड में। ऐसा ही इसकी बात करें तो ये आपका सेकंड क्वाड है, तो एक्स के इधर नेगेटिव होता है। ऐसे ही बात करें तो ये आपका थर्ड क्वाड है, तो एक्स के इधर नेगेटिव, वाई के भी नीचे नेगेटिव। और इसका अगर बात करें तो ऐसे जाना है आपको, तो इधर पॉजिटिव होता है एक्स का, इधर नेगेटिव होता है। तो फर्स्ट क्वाड में आपका दोनों पॉजिटिव एक्स एंड वाई, और सेकंड क्वाड में Y positive X negative, third quad में दोनों नेगेटिव और फोर्थ क्वाड में Y negative and X positive. तो I hope कि आपको क्वाड्रेंट आइडेंटिफाई करना आ गया। तो आज की वीडियो में अपन यहीं एंड करते हैं, बेसिक्स सारे कवर कर लिए हैं अपन ने। कल से अपन बात करेंगे distance between the two point. Two point अगर आपको गिवन है तो उसका डिस्टेंस कैसे निकालेंगे उसके बारे में बात करेंगे अपन, और कैसे निकालेंगे और अगर ऐसे निकलता है तो क्यों ऐसे ही क्यों, इसका प्रूफ में मैं आपको दूंगा। तो मैंने बात बोला था कि मैं आपको कैप का कुछ राज बताऊंगा, तो मैंने कैप इसलिए लगाई है। तो thank you so much, मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ इसी जोश में। जय हिंद।